मॉर्निंग स्टूडेंट आज हूँ बीए पार्ट सेकिन्ड के हमारी आखली शायर मॉलाना हाली की जो पिछले वीडियो में बाकी रह गई थी दो गजल उन गजलों की तस्रीफ पढ़ने जा रहे हैं पिछली गजल में हमने उनके कलाम पर मजाहिरा किया उनके जो गजल की उस गजल की तस्रीफात पढ़ी आज भू उनकी बाकी की दो गजल की और तस्रीफ पढ़ेंगे और उनके कलाम से आशना होंगे उनकी गजल गोई से वाबस्ता होंगे इसी सिल्सले में इकी अगली तीसरी जो गजल मंगाने की शाम में शामिल की है गजल है दिल से ख्याल दोस्त बुलाया ना जाएगा दिल से ख्याल दोस्त बुलाया ना जाएगा आगा इनका ये पहला मिश्रह है इनकी इस तीसरी जजल का सीने में दाग है के मिटाया ना जाएगा देखिए पहला जो शेर है वो यू है कि दिल से खयाल दोस्त बुलाया ना जाएगा सीने में दाग है के मिटाया ना जाएगा इस शेर में शायद अपने दिप्ती आर्ज़ों अपने दिप्ती अपने महभूब की तरफ से मिला हुआ जो दाब है उसे महभूज रखे हुए है उस दाब के बारे में बयाद कर रहा है और कह रहा है कि हमारे सीमे में दोस्त यानि ए महभूब की तरफ से मिला हुआ एक दाब महभूज है जो के हमेशा हरा रहता है तो भला ऐसे दाब यानि जख्म के रहते हुए हम किस तरह अपने दोस्त के खयार को भूल सकते हैं जबके ये जख्म उसी की निशानी है बिल्कु इसी सादा सनीस जबान में बताया है अगला शेर इस गजल का यहाँ देखिए अगले शेर में तुम को हजार सर्म सही मुझ को लाख जब्द तुझ को हजार सर्म सही मुझ को लाख जब्द उल्फत वो राज है के चुपाया नजारे मुझ के बारे में कह रहे हैं कि यह जो मुझ की मानिन है यानि एक ऐसी खुष्भू है जो मुझ की खुष्भू का दर्जा रखती है जो के अपनी मौजूदगी का अहसास करा ही देती है महभूब से कह रही है कि तुम सरम से इसको छुपाओ मैं जबत करने की पूरी कोशिश करूँ लेकिन इस मुखबत का राज इसकी खुश्बू की वज़े से जाहिर हो ही जाता है यानि मुखबत की जो खुश्बू है वो एशी खुश्बू है जो जाहिर होने वाली खुश्बू है और आखिर कार कितना ही इसको जब्द करने का कितना ही इसको छुपाने की कोशिश करूँ आखिर कार ये जाहिर हो ही जाता है तीसरा से एक दिल रजाए गेर है शर्त रजाए दोस्त एक दिल रजाए गेर है शर्त रजाए दोस्त जानिगाद बार इस्क उठाया रजाए यहाँ सायर अपने दिल से कह रही है कि ऐसा इस्क जो कि किसी के रह्म और करम पर हम को मिले उसको हम पसंद नहीं करते क्योंकि उसमें रखीबों की खुशी को महभू की खुशी के लिए सर्त करार दे लिया हमको ऐसे इस्क से कोई मतलब नहीं यानि ऐसा इस्क हमें नहीं चाहिए जो हमें लह्मों करम पर मिला चोथा से देखी है एसी उनकी बहुत महरबानिया देखी है एसी उनकी बहुत महरबानिया अब हमसे मूँ में मोत के जाया ना जाया बड़े मुटरनू लख्जों का इस्क्माल के आए और साथ ही मुटरनू बहरे इस्क्माल कर रखी है बहुत बहुत बहुतरीन गज़ा लिखी है यहां देखें जो शायर है उन्होंने शेर में शाथ कर दिया है कह दिया है कि महभू के महरबानी की आड़ में नियत पर तंज करके बया कर रहे हैं कि हमने इसे लोगों की बहुत सी महरबानिया लेखी है कि महरबानी और महभबत जता कर दुश्मनी निकालते है तो यह सब कुछ जानते हुए हम महभू के हाथों मोत के मुझ में किस तरह जा सकते हैं यानि हमें पता है कि वो दुश्मनी की कात रहेंगे हम पर महरबानी जता कर हमसे महभबत जता है पांच माशेर राजी है हमके दोस्त से हो दुश्मनी मगर दुश्मन को हमसे दोस्त बनाया ना जाएगा सायर साथ तोर पर कह रहे हैं कि हम इस बात कर राजी हैं कि अपने रखीबों की तरफ दोस्ती का हाथ हम से नहीं बढ़ाया जा सकते हैं यानि हम इस बात से बहुत खुश होते हैं कि हम जो हमारे रखीब हैं उनकी तरफ कभी दोस्ती का हाथ नहीं बढ़ा सकते हैं अब अगर इस जुर्म में हमारे अपने ही हमारी मुखालिफत करते हैं यानि हमारे अपने ही हमारे रखीमों से दोस्ती करते हैं तो हमको उनकी दुस्मनी और मुखालिफत तो मंजूर है लेकिन ये मंजूर नहीं कि अपने ही रखीम से दोस्ती करते हैं हमें ये मुखालिफ़त मन्जूर है कि हमारे अपने हमारे अबने लपीबों से और रभाने दूसों से हात बढ़ा कर दोस्ती कर ले उनके जुनों सित्म हमें मन्जूर है लेकिन हम ये बटई मन्जूर नहीं करें ले कि हम खुद अपने रखीब की तरफ दोस्ती का हाथ बड़ा गलाशे मैं तंड वे जरफ वो सदाए अहले बजम तंड मैं तंड वे जरफ वो सदाए अहले बजम तंड शाकी से जाम भरके पिलाया नजाए मैं शेमुराद सरा यहां साइब कह रहे हैं कि महधिल में जाम होए सबों का दोर चब रहा है लेकिं मैं मुदु तेज और सबीद है जबके उसके मुकाबले में एहले बजम के होसले नहायत कम और तंड है यानि जो शराब है जो मैं है उसकी खुस्वों उसकी जो बू है बू बास है और बहुत तेज है कहने का मुक्सर साथ में कह रहे हैं कि जो बजम में आए गए उनमें इतना होसला नहीं है जितनी उस मैं की तेजी है जो के में कीसी तेजी नहीं रखते ये सब देखकर साथी परेशान है उसके लिए एक एसी सराब का जाम एसे कम होसला लोगों को पिलाने में परेशानी हो रही है साथ मसे बिगड़े न बात बात पे क्यो जानते हैं वो हम वो नहीं कि हम को मनाया न जाएगा हाली महभूब के वकाबले हमारी आदत के बारे में कह रहे है कि जिस तरह महभूब बात बात पर खफा होना अपना हक समस्तारे कि फिर उसको मनाया जाए और वो मजीद तड़पाने के लिए ना माले लेकिन जनाब हम एसे संग दिल बत्तर दिल नहीं है कि हम को मनाने के लिए मिन्नत करनी बने आठाव से मिलना है आप से तो नई हिजर गेर पर मिलना है आप से तो नई हिजर गेर पर किस किस से इखतलाद बढ़ाया जाए इफ्तिलाद से बुआद है बेल जोड बड़ाना सायर यहां कह रही है कि हमारा मकस्थ आप से मिलना है यानि आप से मिलना हमारा मकस्थ है यहां हज़र का माना है तयाम तो जब हम को आप से ही मिलना है तो फिर हम गेर पर तकिया क्यों करें दूसरी बात ये ही के हम अपनी मुआमलात के दूसरे लोगों से मेरी जोन क्यों बढ़ाएं जो के हमारे मुपत के लिए नुक्सानता सावित हो सकता है नुमसित मक्सूद अपना कुछना खुला लेकिन इसकदर मक्सूद अपना कुछना खुला लेकिन इसकदर यानी वो ढूंडते हैं जो पाया न जाएगा यहां खाली अपने तजर्बात की रोशनी में बयान कर रहे हैं के इसके तजर्बे से हमको ये मालूम हुआ के उससे कुछ हासिल होने वाला नहीं है इस तजर्बे की रोशनी में हमने ये नतीज़ा अख़ज किया ये नतीज़ा निकाना के हम इसक की डगर पर ऐसी चीज़ की तलास में थे जो के हमको हासिल होने वाली ना थी तो फिर एसी चीज़ के पीछे वक्त जाए करना बेवानी आफरी से दसों शे जगडों में एहले दी के नाहाली पड़े बस आप जगडों में एहले दी के नाहाली पड़े बस आप किस्षा हजूर से ये चुपाया नजाए हाली शायर उनको नसीज़त करते हैं कर रहे हैं कि दुनिया के लोग दीन के मौामलात में आपस में इफ्तिलाफ करते हैं तो तुम उनके इस इफ्तिलाफ में ना पड़ों क्योंकि तुम उनके इफ्तिलाफ को वजी नहीं कर पाओगे क्योंकि ये इफ्तिलाफ उनकी लगव पे में दाखिल हो चुका गजब अपर्चा ये हमारे निशाम के आपरी साहिए की आपरी गजब है बरस्त में था खियाल बुनवक यासमीन का देखी शुरू करते हैं गजब लंबर चार वहसत में था वहसत में था खियाल बुनवक यासमीन का लाई है बुए अनस नशीम चमन का यहां बुए अनस यानि महबत की खुस्भूर। वाना क्या होता है महबत की खुस्भूर। वहसत दीवानगी पहले भी पढ़ चुके ने इस लवज के बारे में कई शायद है यहाँ शायद अपनी दीवानगी की हद तर बता रहे हैं कि हमको अपनी दीवानगी में किसी तरह का और किसी का खोश भी ना था लेकिन जब इस दीवानगी के आलम में हमको अपने महमूद की महब्बत वरी खुस्गुदार मुआ का एहसास हुआ दीवानगी में कमी आई हम पे नसीम चमन का एहसान है नसीम चमन से मुराद है चमन की हवा इसका हम पर एहसान है कि वो हमारे महबूद की खुश्गुदार लेकर आई दूसरा से हे बंदगी के साथ यहां जोग दीद भी हे बंदगी के साथ यहां जोग दीद भी जाएगा दीद छोड़ कर अब ब्राहमण का यानि दीद से मुराद है मंदिर यानि मंदिर को छोड़ कर आखिर ब्राहमण कहा जाएगा बंदगी के साथ यहां जोग दीद का दीद भी दा हुआ है यहां तस्वी बड़ी अजीब और अलग तरह थी तस्वीदी है इनकी तस्वीः बहुत ही बेहतरीन तस्वीःा हुआ करती थी देखिए यहां साइब अपनी महबट और आस्पिके बारे में कह रही है कि उसकी महबत के साथ साथ उससे मुलाकात और देखने की भी खाहिस है यानि दीद का जोख भी रखता हूं महबत के साथ साथ उसके दिदार का सोख भी रखता हूं जो सक्स इसक के मंदिर में सनन के साथ बेठा हूँ तो फिर उसको तो एक ही जगए अबादत और जोख दोनों आशिक हो रहे तो फिर भला वो इस हकाम को केशे छोड़कर जा सकता है तीसरा सहर तीसरे सहर में लिखते हैं एहले तरीक जिश को समझते है जाद राह वा दखल दस्ट वै बर्द को ए रहजन राहजन कहा यहां कुछ लफज पाए है दस्ट वै बर्द यानि ख्यानत घबन जाद राह यानि रास्ते का खर्च लिखते हैं शायद एहले तरीक का माना एहले मजब पहले दीनी बशीरत रखने वाले लोग जिस चीज को अपनी जिन्दगी की काम्याबी का जरिया यानि जाद राह खर्च समस्ते हैं वो तो बिलकुल महफूज है क्योंकि यही चीज एशी है कि जहां किसी तरह का कोई गवन या फिर लूट मार का अंदेशा नहीं होता है और इन्शान इस दोलत नामाए आमार के साथ बेखटक निकल जाता है अगला से फसले खिजा कमी में है सयाद घात में फसले खिजा कमी में है सयाद घात में मुर्ग जमन को फुर्सते सेरे जमन कहा यहाँ इजी लफज इस्तमाल करना है यह बहुत यह सादा सही सिर्की तस्पीर हुआ करती थी बहुत आसान जबान आम वहन जबान का इस्तमाल करते थे लेकिन सयाद घात यानि सयाद से मुराद है सिकारी और फसले खिजा यानि पत जड़ का मौसम या खिजा का मौसम सायद मुर्वे समन यानि बुल्बुल यानि आशिक बुल्बुल से मुराद है आशिक की मजबूरी की तरफ कि सारा कर रहे है कि बेचारा मजबूर होकर हर तरफ से गिर चुका है कि इधर गोसमे खिजा चमन की विरानी के दरफे है तो उधर सयाद शिकारी उसकी घात में बेठा है इस वज़े से इस बेचारे ने चमन की शेर करने का इरादा ही तरफ कर दिया अगला से लाता है दिल को वज़्द में एक हर्फ आशना लाता है दिल को वज़्द में एक हर्फ आशना ले जाए हम को देखिए जोके शुकन का यहाँ वज़्द यानि बेखुदी सरमस्की से इस्तमाल लवज का मानिए है महबूब से आशनाई का एक हर्फ ही महबूब से आशनाई का एक हर्फ ही हमारी बेखुदी और दीवानगी के लिए काफी है क्योंके वो हमारे महबूब से मतालब होता है अब देखना यह है के यह हर्फ आशना हमारी शाइरी के जोग को किश हद तक लेके जाता है और दिल में वज़्द की केफियत बरकरार लहती है छठा से जी ढूंडता है बजम तर्ब में उन्हें मगर जी ढूंडता है बजम तर्ब में उन्हें मगर वो आए अंजुमन में तो फिर अंजुमन कहा शायर अपने महबूब के लिए कह रहे है कि कोई भी बजम तर्ब हो वहाँ अगर महबूब ना हो तो फिर बजम की खुशी कायम नहीं रहती लेकिन जेशे ही वो बजम में आते हैं तो वो अंजुमन अंजुमन ही रही रहती क्योंकि लोग उनको देखकर सम कुछ रमगीनी भूल जाते हैं और सम के निगाहे उसी शमा की तरफ उड़ती देखिए साय ने बात को किस तरह से इसमें पेश किया है यानि जब हमारे महबूब अंजुमन में नहीं आते हैं तो अंजुमन का जो रोनक है वो बेरुखनी सी लगती है बेरुनकी सी लगती है और अगर जब अंजुमन में हमारे महबूब आ गए तो फिर वो अंजुमन अंजुमन ही नहीं रहती है यानि सबकी जो निगाहे हैं सबकी जो तबज्जो हैं वो किसकी तरफ मर्कूज हो जाती है महबूब की तरफ हो जाती है और महबूब ही उस अंजुमन की समा या वो एक समा की मानिम उसमें निगाहे हैं जो उसी समा की तरफ उड़ती है दिल हो गया लगज़त गुर्बत से आशना अब हम कहां हवाई निशात चमन कहां अपने दिल की केफियत के तालुक से कह रहे हैं कि मेरा दिल अब गुर्बत की तकल्फ तकलीफ का आदी हो गया है यानि हर तरफ की तकलीफ बरदास्त करने की सलाहियत मेरे दिल में पेदा हो गई है अब ऐसे वक्त में चमन की खुशी भरी हुआ हम को कहां मिल सकती है यानि जो चमन की खुशी भरी हुई हवा है वो हमें कैसे मिल सकती है कहां मिल सकती है अब तो ये खाब की बाते हो गई हैं ये तो अब सिर्फ खाब ही रह गया गये के हमें चमन की खुशी भरी हुई हवा मिलें आठमसे कहता है फिर हम भी सही दुश्मन आपके सिक्वे को ले गया है बे दाग फन कहाँ हमने जब अपने महबूब का शिक्वा किया शायर यहां कह रहे हैं यानि बेराद फन का मना है फन का दुश्मन बेराद फन लिखते हैं कि हमने जब अपने महबूब का शिक्वा किया तो सक्त नाराज हो गया और अपने आपको हमारा दुष्मन समझ कर बाकाइदा इसका एलान कर रहा है उस पर हाली अफसोस कर रही है कि वो दुष्मन फन वो दुष्मने फन हमारे सिक्वे को किस अंदाज से ले रहा है आखरी से रोका बहुत कल आपको हाली नवाम अगर रोका बहुत कल आपको हाली नवाम अगर जाता है महोशोग का दिवाना अलका हाली अपने आप से खिताब करते हुए कह रहे है कि कल आपको महफिल माशूप में जो माशूप की महफिल है उसमें बहुत रोकने की कोशिश की लेकिन आप तो उसके शोक में इतने बहुत दिवाने हो गए कि किसी की परवा ना की अब ये देखना है कि ये दिवाना पन क्या गुल खिलाता है कहां तक लेकर जाता है ये थी हमारे निशान की बीए पार्ट सेकिन के जो गजल गोशोरा है ये हमारे आखरी गजल गोशोरा थे इनकी गजल निगारी पर हम कल हमारे अगले वीडियो पर चल्चा करेंगे इनकी जो गजल निगारी है उसको कल हम हमारे अगले टॉपिक में पढ़ेंगे अगले वीडियो में पढ़ेंगे आज का हमारा जो मोजू है जो हमारा क्लास है वो यही एक्तेताम पर पहुंचती है, खत्म होती है